Hello friends, welcome to share market with Vini. Friends, Dhanuka Agritech की तरफ से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट्स आउट हो चुका है। तो चलिए हम लोग रिजल्ट्स को एनालिसिस करेंगे जो कि क्वार्टर और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का रिजल्ट निकल के आई है। चलिए अब हम लोग कंपनी के जो है फाइनेंशियल रिजल्ट्स को एक बार देख लेते हैं, कंपनी ने कैसे परफॉर्मेंस दिया, जो कि स्टैंड अलोन रिजल्ट है। लैक्स में नंबर्स है, करोड़ में कन्वर्ट करूंगा। इनकम की बात करें 330 करोड़ है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में 363 करोड़ था। मार्च 21 क्वार्टर में 284 करोड़ था। कंपनी का जो इनकम है क्वार्टर ओवर क्वार्टर में गिरावट आई है, लेकिन ईयर ओवर ईयर में तेज़ी देखने को मिला है। वहीं अगर हम इसके प्रॉफिट्स की बात करें 54 करोड़ है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में 42 करोड़ था और मार्च 21 क्वार्टर में अगर बात करें तो यहाँ पे 48 करोड़ का प्रॉफिट था। कंपनी का profit quarter over quarter, year over year दोनों में ग्रोथ है। फ्रेंड्स, यहाँ पे इस बार ग्रोथ इस बार इसलिए हुआ क्योंकि कंपनी का टैक्स ये एक्सपेंस जो है इस बार बहुत ही कम लगा है क्वार्टर ओवर क्वार्टर में, इसके वजह से प्रॉफिट्स में अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिला है। EPS की बात करें 11.65 रुपीज़ है, जो कि प्रीवियस क्वार्टर और प्रीवियस ईयर दोनों से स्ट्रॉन्ग जंप देखने को मिली है। फ्रेंड्स, कंपनी का जो परफॉर्मेंस है स्टैंडअलोन में बहुत ही स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस निकल के आई है। वहीं अगर हम कंसोलिडेटेड परफॉर्मेंस देखें जो कि लैक्स में नंबर्स है, इनकम की बात करें 330 करोड़ है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में 363 करोड़ था और मार्च 21 क्वार्टर में 284 करोड़ था। कंपनी का इनकम क्वार्टर ओवर क्वार्टर में गिरावट आई है, लेकिन ईयर ओवर ईयर में तेज़ी देखने को मिला है। वहीं अगर प्रॉफिट्स की बात करें 54 करोड़ है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में 42 करोड़ था। मार्च 21 क्वार्टर में 48 करोड़ था। कंपनी का profit quarter over quarter, year over year दोनों में तेजी है, क्योंकि फ्रेंड्स कंपनी के एक्सपेंसेस बहुत कम है, जो कि 258 करोड़ का इस बार एक्सपेंस है, पिछले क्वार्टर से इस बार कम देखने को मिला है। इसके वजह से कंपनी के प्रॉफिट्स में तेज़ी आई है। EPS की बात करें 11.68 रुपीज़ है, प्रीवियस क्वार्टर और प्रीवियस ईयर दोनों से अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिला है। फ्रेंड्स, कंपनी का जो परफॉर्मेंस है स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस निकल के आया, बहुत स्ट्रॉन्ग डेटा देखने को मिल रहा है। तो अब हम जो है हम लोग वीडियो वहीं पर एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए और अगर कोई डाउट हो DHANUKA AGRITECH लिमिटेड स्टॉक्स को लेकर कमेंट बॉक्स में पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.